नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। क्या सुपौल में जो है ट्रेनों का सूखा खत्म होने वाला है? क्या यहाँ पर जो सन्नाटा है वो क्या ख़त्म होने जा रहा है? क्योंकि खबर ये आ रही है या जो तस्वीर आ रही है उसमें यही दिखाई दे रहा है कि अधिकारियों ने, रेल के बड़े अधिकारी यहाँ का दौरा कर रहे हैं और ख़ुद डीआरएम अशोक माहेश्वरी आज पहुँचे थे पूरे दलबल के साथ और उन्होंने स्टेशन परिसर का निरीक्षण किया और उनके साथ कंस्ट्रक्शन विभाग के अधिकारी थे, दूरसंचार और सिग्नलिंग विभाग के अधिकारी थे और उन्होंने यहाँ पर निरीक्षण करके डीआरएम की समस्तीपुर की तरफ से एक ट्वीट भी आया जिसमें लिखा गया था कि मंडल रेल प्रबंधक समस्तीपुर श्री अशोक माहेश्वरी, मुख्य प्रशासनिक अधिकारी निर्माण ब्रजेश कुमार और प्रमुख मुख्य संकेत और दूरसंचार अभियंता हाजीपुर राजेश कुमार और बाकी पदाधिकारी जो है आज सुपौल स्टेशन पहुंचे थे और उन्होंने स्टेशन का निरीक्षण किया। ऐसे में सवाल यही उठता है कि आखिर ये अधिकारी अचानक यहाँ क्यों आए। हाल ही फिलहाल में खबर आई थी कि यहाँ पर से कई ट्रेनें विस्तार करके आसनपुर कोपा और राघोपुर ले जाई जाएंगी और उसी की तैयारी संभवतः लग रही है। हालांकि इसका अधिकारियों ने खुलासा नहीं किया है, लेकिन जो नवनिर्मित लाइन है राघोपुर और आसनपुर कोपा हॉल्ट, सीआरएस के बाद इसका क्लियरेंस मिल चुका है और ट्रेनों का भी टाइम टेबल आ गया है रेलवे बोर्ड की तरफ से।
राघोपुर रेलवे स्टेशन पे सीआरएस की टीम पहुंच चुकी है और जिसको लेकर काफ़ी सारी तैयारियां की और जिसको लेकर काफ़ी सारी तैयारियां की गई है। पूरा राघोपुर रेलवे स्टेशन को एकदम सजाया गया है और आगे आप लोगों को देख सकते हैं कि कितने सब लोग इस वक्त आए हैं राघोपुर रेलवे स्टेशन पर।
तो अब ऐसे में ये संभावना जताई जा रही है कि शायद उद्घाटन समारोह की तैयारी करने के लिए ये यहाँ पहुँचे हों और उन्होंने देखा हो कि क्या उद्घाटन के लिए तैयार है कि नहीं, क्योंकि सरायगढ़ जुड़ने जा रहा है, आसनपुर कोपा जुड़ने जुड़ने जा रहा है, राघोपुर तक ट्रेन जाने वाली है।
और सीआरएस टीम है।
तो इस तरीके से ये बात उठी है। हालांकि लोग मांग कर रहे हैं कि यहाँ से लंबी दूरी की ट्रेन शुरू की जाए। सर, सुपौल से लंबी दूरी की ट्रेन चलनी चाहिए, कृपया करके लंबी दूरी की ट्रेन चलाई जाए। ये डीआरएम साहब की तस्वीर पर एक दर्शक ने ट्वीट किया और इस इसकी भी मांग लगातार उठती रही कि आखिर सुपौल स्टेशन को कब तक तरसाया जाएगा, क्यों नहीं यहाँ से लंबी दूरी की ट्रेन की घोषणा की जाती है और क्यों नहीं सहरसा से जो ट्रेन का विस्तार होने वाली है, खास करके गरीब रथ, उसका जो है वो क्यों नहीं किया जा रहा है। तो ये सवाल बड़े अहम उठते उठ रहे हैं इस मौके पर। तो सबसे बड़ा सवाल यही उठता है कि आखिर सुपौल की लंबित मांग का क्या हुआ, उसको लेकर रेलवे क्या, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता के लिए ट्रेन की बहुत बड़ी मांग है कि लंबी दूरी की ट्रेन शुरू की जाए। इस मांग को लेकर रेलवे क्या विचार कर रहा है, इसका कोई खुलासा नहीं हुआ है। पटना के लिए इंटरसिटी एक्सप्रेस की सुपौल से मांग लगातार उठती रही है कि राज्य की राजधानी से जोड़ा जाए, इस पर भी कोई अब तक बात सामने नहीं आई। सहरसा से गरीब रथ की बात बीच में सामने आई थी कि ये विस्तार हो जाएगा, इसकी भी कोई बात सामने नहीं आ रही है। सहरसा तक यात्री ट्रेन की संख्या नहीं बढ़ाई गई है। तो ये तमाम मांगे हैं, अहम मांगे सुपौल के लिए उठाई जा रही हैं, लेकिन इसको लेकर के रेलवे की तरफ से कोई स्पष्ट जवाब अब तक नहीं आया है। और लोग मांग करेंगे कि आगे जब आसनपुर कुपा हॉल्ट या फिर राघोपुर सरायगढ़ जब जुड़े जुड़ेगा सुपौल से या कई ट्रेनें विस्तार हो जाएंगी तो लंबी दूरी और बाकी ट्रेनें जो पटना, दिल्ली, मुंबई इन जगहों के लिए जो एक्सटेंशन हो या नई ट्रेन जो भी हो, ये मिलनी चाहिए। और सुपौल की ये मांग जायज़ भी है और तमाम जनप्रतिनिधियों पर यह बात आती है, रेलवे पर ये बात आती है कि उसको लेकर के सुपौल में जो इतनी बड़ी आबादी है वो अभी भी इससे वंचित है लंबी दूरी की ट्रेनों से, तो इसको लेकर के क्या व्यवस्था होगी। और जो अभी जो दो ट्रेनें चल रही हैं, ये दोनों दो ट्रेनें जो पैसेंजर चल रही हैं वो पर्याप्त नहीं हैं, तो इसको लेकर के भी रेलवे को आगे विचार करना पड़ेगा कि इस इन ट्रेनों की संख्या भी बढ़ाई जाए और समय ऐसा रखा जाए जिससे कि लोगों को इसका लाभ मिल सके। तो इन इन सारी मांगों को Darbhanga Rocks भी उठाता रहा है, आगे भी उठाएंगे और सुपौल की जनता के की जो का जो हक है उसमें आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे, आप देखते रहिए Darbhanga Rocks. शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।